है यह तो फ्रेंड हाइई गुद मॉर्णिंग एन वेल्कम बैक टो मैं चैनल और फ्रेंड कैसे हैं आप सब तो फ्रेंड यह देखिये यह इवनिंग का वीडियो है भुली से दू दिन पहले का यह वीडियो है इवनिंग का और इवनिंग में मैं यह बोटल ये सब थुरा भड़ ली उसके बाद जो थुरा बहुत काम होता है वो सब मैं कर ली कि यह whiskey को मैं भूण रहे हूं क्यूंकि मुझे मुझे बनाना है तो गूज्या बनाने के लिए सब करके qam मैं कम कर लूँ तो वहीं सुजी को मैं फ्राइ कर लेती हूं और फ्रेंड वीडियो को आप लोग इसकी बिल्कुल भी मत किजेगा इस वीडियो को क्योंकि इंट्रेस्टिंग वीडियो है पूरा बहुत अच्छा वीडियो मैंने बनाया है आप लोग जरूर से जरूर एक वर फुल वाच किजेगा तो आप लोग देखिएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजेगा और वीडियो अच्छा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगे तो लाइक किजेगा कॉमेंट किजेगा तो फ्रेंड देखिए यह मैं में सुजी को फ्राइ कर रहे हूं तो सब नहीं रहेगा तो फिर वो सब वीडियो मैं नहीं सूट की सुजी को फ्राइ कर ये वीडियो सूट कि अग्ले दिन का वीडियो कि इसमें अधर है अग हिसे इसको चुला रही थि तो बहुत थकावट मुझे वैसुस हो रहा था तो मैं इस लैप पे ही बैठ गई आराम इसे बैठ गई बनाऊंगे इसको छानने के टेम मैं चुला नीचे कर लोगे इसको बैठ करेंगे इसको सूजी को भूल लेती हूँ फिर छानने टाम में चिलह नीची करूंगी तो इसको मैं रख देती हूँ ठंडा हो जाएगा फिर ढख के रख दोंगी इसको मैं सुबह बनाओंगे और यह फिर उरत का दाल है तो उरत के दाल को भी मैं रख देरी फूलने के लिए पानी में तो फूल जाएगा तो फिर कल मैं इसका दही बरा बनाओंगे तो फ्रंट देखिए अभी मैं मॉर्णिंग में यह चाई बना रही हूं और नास्ता मेरा बन गया है तो नास्ता बन गया है और चाई बनाके पी लेती हूं उसके बाद किचन साफ कर लूँगे फिर सारो को साफ सफाई हो जाएगा उसके बाद मैं रात में न सूजी को तो हम लोग के बिहार में इसलिक्ता बूल जाता है तो यह कर दो में तो फिर मैं प्रुकिया बनाओंगे अभी लेकिन इधर बहुत काम है बहुत सारा बटन है बहुत और कीचन साफ करना रोम सारा ज्जारू पोछा बहुत काम है कपड़ा भी बहुत तो फ्रेंड आईए देखिए मेरा चाय उबल रहा है और आईए आप लग भी चाय पीजिए ऐसे भी दो कप चाय है तो हो जाएगा आईए और यहां पर हो गया मेरे घर का सारा काम सब कुछ हो गया उसके बाद फिर मैं नहाद होके यहां पर बैठके गुजिय बनाने के लिए तो यह उसके अगले दिन का वीडियो है तो यहां पर फिर यह गुजिय का मैदा लगा लेती हूं उसके बाद फिर बनाऊंगी और गुज वो सब काम करना है तो इसमें तुरा से घी डाल के इसको थोड़ा सब दूवा लेते हूं उसके बाद पानी से इसका लोर तेयर कर लूँगे और ये थोड़ा से घी में इस ड्राइब फ्रूट को थोड़ा सब तो पर लेते हो कि इसको काटने में थूड़ा टाइम लगता है इसलिए मैं सोची क्यों ना मैं एक बार इसमें मिक्सर चला दू तो वही किया और इसलिए इसमें किस्वेश भी डाल दिया और प्रेंट देखें यह मिरा फ्राई हो गया है और इसको मैं फ्राई आर इसको मैं न्यकृत की ऐखैति कि दर नवाखने भी इवडरáticas मिक्सर में हएह प्लेर किस्वेशी ही घुालें सेख़ें Congo क्यों लूद है कर दोर्स Ai कि तो तो नीवी तो हमें के दिए मतल QUEं है दूद्स करा नहीं दाल नहीं होता है तो इसलिए मैं थोड़ा बनाती तो दूद्स डाल देती यह मैं ज्यादा नहीं डाला और यहां पर फिर आगई मैं ये सुझी ये सब सारा कुछ हो गया मिला के फिर लेके आगई तो फिर मैं रूम में ही बैठ गई इसको बनाने के लिए कि यहां पर टीवी भी देखूंगी तो फिर मन लग जाएगा तो थुरा से मैं इसको बना लेती हूँ भरके और उसकी बाद फिर चुला पर छान ऊँगे आधा हो जाता है उसकी बाद फिर चान ऊँगे ताकि छानने में थुरा से शाही हो तो कुछ गुजिए में हाथ से बनाई है और कुछ इस फेम से बनाने में मुझे नहीं मेरे से मसें लगता है कि कहीं टूट न जाए यह फितниц," चानि टाइम में उसलिए फ्रैम से मैं ज्यादा नहीं बनाई तो थोड़ा बहुत बनाया उसके बाद फिर हाथ से ही बनाया तो यह सब को कुछ में बना के रख लेती हूं तो चानने में ठीक रहता है कुछ बनाते जाओ और जो है उसको चानते जाओ तो फिर सही रहता है तो यह काम है तो फ्रेंट बहुत हार्ड वर्क है यह गुजिया बनाना वह भी अकेले में लेकिन मेरा मन था कि मैं बनाओ तो मैं बनाई और यहां पर फिर आगए मेरा वह गुजिया मेरा दो-तिन प्लेट बन गया है तो फिर आगए मैं छानने के लिए तो चुलह नीचे उतार लिया तो किचन में सोची जो किचन में ही चुलह रखोंगी लेकिन किचन में नहीं सही से अड़्जेस्ट हो पाया तो फिर बाहर ल ठकवट हो जाता, इसलिए मैं आशा ही की बनाते जो और छानते जो करते हो लाग से लाग से लाग से लाग से लाग साइबा घ्कुछू से लाग से हुटार भी सिर्जेट। और देखिए इतना मेरा च्छना गया है उसके बाद थूरा बहुत बचा हुए तो यह सब भी मैं च्छान लेती हूँ और फ्रेंट देखिए यह मेरा बुजिया बन रहा है और मैं बैठ के भी बना रही हूँ क्योंकि खरे खरे बहुत थकावट हो जाता है बैठ के भी बहुत थकावट हो गया है कमर मेरा कमर पेर सब तूट रहा है लेकिन मंद कर रहा था बदाने का तो मैं बना ले और कि अब तो फ्रेंट आप लोग उसे मेरा रिक्वेस्ट है कि प्लीज प्लीज फ्रेंड मेरे वीडियो को फूल वाच किजे और मुझे सपोर्ट किजे मेरा हिल्प किजे है और लिक और अभिच और है इतना जादाब बीजी हूं इतनी बीजी है कि मैं विडियो भी नहीं तुट कर रही हूं ज्यादा कुछ तो बस ये मैं दिखा रही है ये बन गया है मेरा कड़ी और चाबल भी बन गया चोखा बन गया और अब बनाना है मुझे पकौरा तो पकौरा के लिए मैं ढून रही थी कि गोवी मिल जा तो बेटर है बस लेकिन गोवी मिला नहीं तो बैगन ये दिखिए बैगन आलो और लौकी ये सब का पकौरा में बना देती हूँ और टाइम हो गया है सारे दस अभी तक तीनों भाई दुगान पर ही है नहीं आया है कोई तब तक मैं पकौरा चाल लेती हूँ फिर बनाना है दही बरा उसके बाद मुझे टाइम मिलेगा और बदन सही रहेगा ठकावट नहीं होगा तब मैं उसका चैटनी भी बना लूँग दही बरा का और अगर मैं ठकावट हो गया ज़्यादा हरास्मेंट फिल करूंगे तब फिर बरा बना के रख देती हूं और सब कल बनाऊंगे तो खाना मेरा बन रहा है और इधर मैं ये दूद बॉयल करने के लिए रख दे रहे हूं ताकि दही बारा के लिए दही मैं खरीद के भी लाई हूं अधर किलो दही मेरा ओर दे वारा के लिए लेकिन फिर भी ये मैं ने तर्फ दही जमा लेती हूं ताकि छुदा साओ ज्यादा हो जाए लेकिन कम न, सेस्टी सवेञे तो मेरा ये मानना है इसलिए मैं फुरा साओ दही जमा लेती हूं पर फ्रेंड यह दिन में ही समान आया था मैं होली के लिए कुछ समान मंगवाई थी थोड़ा बहुत आ गया था समान लेकिन थोड़ा बहुत जो कमी था तो फिर मैं मंगवाली तो उसी को मैं दिन भर ऐसे ही रखा हुआ था बच्चा लेके आया था वो ऐसे ही रखके फिर चला गया था तो इसी को मैं आरेंज कर लेती हूँ तो यह मेरा कर्यानी का सारा समान है और ये मसाले वाले दुकान का, तो मसाला का सारा समान है, तो दोनों दुकान से सारा समान आ गया है मेरा, और फ्रेंड ये मेरा सारा काम हो गया है, और अभी भी आज फेस्टिवल का टाइम है भी, तो अभी भी मेरे मजले वाले देवर नहीं आया है, और टाइम बज़ रहा ह एक टाइम हो रात का 1 बज रहा है और दोनों भाई आ गया है लेकिन मेरे दिवर नहीं आ है में जली वाले तो फिर मैं क्या करiley मैं सोची क्यों निया मैं इसको बना ली दीवरा को तो ऐसे PCS सब के थी तो फिर मैं सोचे थी कि एक बज़िया क्या मैं छानों फिर लेकन बैठी क्या करो तो छान ली और देखे ये रात का एक बज़के पांच मिनूनेट हो रहा है ये लिखे पुरा झाल